नमस्कार दोस्तों, LHTV India में एक बार फिर आपका स्वागत है। आपको आज हम बताएंगे कि स्कूल कॉलेज खुलने को लेकर जो अपडेट निकल कर आई है। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि कोरोना वायरस की वजह से स्कूल कॉलेजों को शुरू मार्च से ही बंद कर दिया गया था, लेकिन अब 12 अक्टूबर से एक बार फिर गुलजार हो सकते हैं स्कूल कॉलेज। कौन कौन से नियमों का करना होगा पालन, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। वीडियो को पूरा जरूर देखें। यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यूपी स्कूल एसोसिएशन ने उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा को एक पत्र लिखा है। मांग की गई है कि 12 अक्टूबर से कक्षाएं चलाने की इजाज़त दी जाए। ऐसे में मार्च से बंद चल रहे निजी विद्यालय अनुमति मिलने के बाद 12 अक्टूबर से एक बार फिर गुलजार हो सकते हैं। शासन की ओर से इसे लेकर कवायद शुरू की गई है। वहीं प्रदेश के सभी स्कूल एसोसिएशन से बच्चों की सुरक्षा को लेकर सुझाव मांगे गए हैं। बच्चों के स्कूल के गेट से प्रवेश करने से लेकर छुट्टी में बाहर निकलने तक का खाका पहले ही तैयार किया जा चुका है। आपको बता दें, स्कूल एसोसिएशन ने जो गाइडलाइंस तैयार की है उसके तहत विद्यालय दो चरणों में खोले जाएंगे। 10वीं 12वीं की कक्षाएं सुबह 8 से 11 बजे तक चलेंगी। वहीं 9वीं और 11 की कक्षाएं दोपहर 12 से 3 बजे तक चलेंगी। दोनों ही चरणों में विद्यालय आने वाले बच्चों को अभिभावकों की सहमति पत्र भी साथ ले आना होगा। एहतियात के तौर पर एक कक्षा में 20 से ज़्यादा विद्यार्थियों को नहीं बैठाया जाएगा। हर विद्यार्थी की थर्मल स्क्रीनिंग, सैनिटाइजेशन होकर ही कक्षाओं में प्रवेश करने की अनुमति दी जाएगी। वीडियो के आखिर में आपको बता दें कि मास्क पहनना और सैनिटाइजर का इस्तेमाल करना सभी के लिए अनिवार्य होगा। गोरखपुर स्कूल एसोसिएशन अध्यक्ष अजय शाही ने बताया कि विद्यार्थियों को 12 अक्टूबर से स्कूल बुलाने की अनुमति उप मुख्यमंत्री से मांगी गई है। आपको बता दें, निजी स्कूलों में बच्चों की सुरक्षा को लेकर तमाम इंतजाम किए जा रहे हैं। सरकार से अनुमति मिलने के बाद उम्मीद है कि 12 अक्टूबर से कक्षाएं चलाने जाने की अनुमति मिल जाएगी। उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। ऐसी ही ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें।